Hi everyone, welcome back to the channel. This is Umar Ahmed and you watching BTE vlogs. एक बेहतरीन जानवर दिखाना, बेहतरीन शौक़ दिखाना आपको। मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, दोस्त हैं, भाई की तरह हैं, वो जहानाबाद में रहते हैं, Nadeem bhai। ये gujri बच्चा उन्होंने लिया था। डेविस भाई और रियाज भाई का लॉट आया था, पटना में उतरा था, तो उस लॉट का ये बच्चा है, वहाँ से ये gujri उन्होंने लिया था, ख़रीदा था। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं अपने वीडियो में लॉट के रिगार्डिंग टाइम और डेट और सब चीज़ बता देता हूँ। तो उसी को देख करके ये सुबह पाँच बजे जहानाबाद से पटना आए थे सिटी में, और ये बच्चा पसंद किया था। ये बच्चा उन्होंने दो हज़ार बाईस में लिया था। उस वक्त काफ़ी छोटा था, लगभग इसकी उम्र तीन से चार महीने के करीब थी, बदिया नहीं हुआ हुआ था। राजस्थान से जो ये बच्चे आते हैं वो तो बदिया नहीं रहते हैं। तो उसके बाद तीन चार महीने का बच्चा इन्होंने लिया था और वज़न में काफ़ी कम था, लगभग सोलह सत्रह किलो उसका वज़न था, छोटा बच्चा था। दो हज़ार तेईस की क़ुर्बानी में ये जानवर उतना तैयार नहीं था, लगभग पैंतालीस से पचास किलो वज़न पे आ गया था और दांत जो है वो फ़ौरन गिराया था उस वक्त। और अभी ये खस्सी जो है छः दांत निकाल रहा है, आप इसकी खूबसूरती देख सकते हैं। लास्ट ईयर दो हज़ार तेईस की क़ुर्बानी में पचास किलो वज़न पे था लगभग। अभी खूबसूरती देखें इसकी, चार ढाल देखें। और अब इस खस्सी का वज़न देखें आप कि सत्रह किलो से लेकर के एक सौ पाँच किलो पर ये जानवर अभी है। ये रिसेंट की वीडियो है। बहुत ज़्यादा मेहनत की है Nadeem bhai ने, बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया है इसके ऊपर, तब जाके ये रिज़ल्ट आया है, तब जा कर के ये खस्सी इतना तैयार हुआ है माशाल्लाह। उनकी मेहनत के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है। ये जो जर्नी होती है सत्रह किलो से लेकर के सौ किलो तक की, छोटे बच्चे से लेकर के जवान खस्सी होने तक की, ये काफ़ी मेहनत लगता है, डेडिकेशन रहता है और आपको रेगुलर डाइट देनी पड़ती है, रेगुलर केयर करना पड़ता है, तब जा कर के कहीं आपको ये रिज़ल्ट मिलता है। सिर्फ खूंटे पे ला कर के बांध देने से जानवर तैयार नहीं होता है, बच्चे की तरह केयर करनी पड़ती है, तब जा कर कहीं खस्सी तैयार होता है, अच्छा जानवर तैयार होता है, अच्छा खस्सी तैयार होता है। मेरे हिसाब से दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, पहला है ब्रीड और दूसरा है फीड। तो ब्रीड जो है या फ्रेम समझिए कि अच्छी ब्रीड या अच्छे फ्रेम का जानवर होगा, बच्चा होगा तो ही तैयार होगा। आप कितना भी खिला दीजिए छोटी फ्रेम का जानवर ला करके वो नहीं तैयार होगा। दूसरा, अच्छी डाइट दीजिएगा तभी जानवर तैयार होगा। ब्रीड प्लस फीड दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ज़रूरी है। अच्छी ब्रीड का ये बच्चा हो और उसको डाइट ना मिले, उसको अच्छा केयर ना मिले, तो वो भी नहीं तैयार होगा, वो भी हड्डी चमड़ा रह जाएगा। दोनों चीज़ इंपॉर्टेंट है, ब्रीड भी फीड भी। ये देखिए आप कि इसके बैठने की जगह है। और मैं लोगों से कहूँगा कि जब मौसम ठंडा रहे तो आप ऐसा चौकी या ऐसा पैलेट बनाएं ताकि आपका जानवर आराम से बैठ सके। ज़मीन की ठंडक बहुत परेशान करती है खस्सी या बकरी को। गर्मी में जानवर ज़मीन में बैठ सकता है, लेकिन जाड़ा और बरसात या मौसम जब ठंडा हो तो पैलेट ज़रूरी है, बहुत एसेंशियल चीज़ है पैलेट।
नहाता है खुद से माशाल्लाह बहुत अच्छा से। शावर में खुद से।
आप भाई का शौक़ देखें, भाई का खस्सी देखें, भाई का गुजरी जानवर देखें।
शावर खोल देते हैं ना तो खुद से खड़ा रहता है इसके नीचे। खाने में इसको मिलता है चना है चना है, मकई है, गंदम है, चना का दाल है और सोयाबीन है और जौ है और भी शायद और मिनरल मिक्सचर पाउडर है इसमें।
आप इस खस्सी की हाइट देख सकते हैं, लगभग 40 इंच के करीब इस खस्सी की हाइट है। देखें आप लोग कि लगभग 40 इंच हाइट आ रहा है। ये क़ुरबानी का जानवर है, बस शौक़ के लिए आपको दिखाया जा रहा है। आप भाई का केयर देख सकते हैं, रख रखाव देख सकते हैं और कितनी मोहब्बत करते हैं अपने खस्सी से, वो देख सकते हैं। ऐसे Shauqeen लोगों से ही शौक़ बढ़ता है। आपका चैनल Bte vlogs ऐसा शौक़ दिखाता है। Nadeem bhai से जब मेरी बात हुई तो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल थे इस चीज़ को लेकर के, क्योंकि 15 दिन में इसकी क़ुरबानी हो जाएगी। इस खस्सी के अगर डाइट के बारे में बात करें तो दो टाइम ये दो तरह का खाना देते हैं। एक टाइम खड़ा अनाज और एक टाइम चने का चूनी और खल हल्का पानी में भिगा करके देते हैं। इसके अलावा सप्लीमेंट में लिवर टॉनिक और कैल्शियम वगैरह ये इन्होंने दिया है। तो देखें आप जानवर का रिज़ल्ट और इनकी तैयारी बताएं आप कि जानवर की तैयारी कैसी लगी, इनका जानवर कैसा लगा, शौक़ कैसा लगा। ऐसे Shauqeen के लिए, ऐसे जानवर के लिए और ऐसी तैयारी के लिए एक लाइक ज़रूर बनता है और आपका एक कमेंट ज़रूर बनता है। तो Nadeem bhai के लिए ज़रूर कमेंट करें, उनके जानवर के लिए ज़रूर कमेंट करें। ऐसे Shauqeen लोगों का शौक़ देख करके दूसरे लोग भी इंस्पायर होते हैं और दूसरे लोग भी अच्छा जानवर तैयार करते हैं उनको देख करके, उनसे इंस्पायर होकर के। सेल्फ फीड का ये खस्सी है, कोई भराई नहीं हुई है, काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है, खूबसूरत है और बेहतरीन चीज़ है। खस्सी बकरे ऐसे ही भागते दौड़ते हुए होना चाहिए। जो खस्सी बकरे एक जगह खड़े रहते हैं और हाँफते रहते हैं, अच्छे नहीं लगते हैं। जानवर एक्टिव ज़्यादा पसंद आता है हमको। अल्लाह इनकी क़ुरबानी में क़बूल अता फ़रमाए, हम लोग ये दुआ कर सकते हैं इनके लिए। बाकी मैं ये कहूँगा लोगों से कि ये शौक़, जानवर बनाना, ये सब वक्त मांगता है। तो जिन भी भाई लोगों के पास अगर वक्त है तभी ये शौक़ करें। जानवर वक्त चाहिए जानवर को तैयार होने में और डाइट भी चाहिए होता है।
अगर आपका शेड्यूल टाइट है, अगर आपका शेड्यूल बिज़ी है, तब आप ये शौक़ ना करें, क्योंकि जानवर वक्त खोजता है। लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर हमारे चैनल पर वीडियो डालना है आपको तो अच्छी वीडियो भेजें। पंद्रह सेकेंड की, आधे मिनट की वीडियो ना भेजें, कम से कम थोड़ी लंबी वीडियो हो ताकि वॉइस ओवर करने में भी आसानी हो और डिटेल्स साथ में ही भेज दें ताकि वीडियो बनाने में आसानी हो और बार बार डिटेल्स ना मांगना पड़े, ये परेशानी आती है। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलता है आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching BTE vlogs, thank you.